तो आप देख सकते हैं काफ़ी कमाल का, और आप देख सकते हैं जो इसका टारगेट है ऐसा करके ऐसा करके छोटा हो गया, ठीक है, ऐसा ऐसा करके छोटा हो गया। आप देख सकते हैं वहां पे रेड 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 बन गया है। तो जैसे मैं फायर करूंगा, चाहे हेलीकॉप्टर हो चाहे गाड़ी हो, कितना भी इधर उधर भागेगा जाके एम पे लगेगा। तो मैं आपको एक बार फायर करके दिखा देता हूं। तो आप देख सकते हैं बरोबर गया, एम पे लगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम चलेंगे मिलिट्री बेस। तो हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग, आपका स्वागत है प्रजापति गेमर चैनल पर। गेमिंग गेमर एक ही है, ठीक है। तो आज हम, ओ भाई पहले जंप कर लूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पेलोड मोड आ चुका है और उसमें बहुत ही कमाल कमाल की बहुत ही खतरनाक खतरनाक गन आई है। तो आज हम वही सब देखेंगे भाई, कौन सी गन है, कैसी है, क्या है रेंज, मतलब कैसे यूज करना है, मतलब काफ़ी कमाल कमाल की है और मतलब कुछ सीक्रेट है यार जो आप लोगों को नहीं पता, ठीक है। और हाँ, अगर आप इसको डाउनलोड करके खेलना चाहते हैं तो उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना के रखा हूँ, आप जो पबजी का बीटा वर्जन उसको कैसे डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो आप जाके डाउनलोड करके खेल भी सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सामने की साइड में हेलीकॉप्टर है। तो सबसे पहले मैं हेलीकॉप्टर लूँगा और यहाँ से 9 2 11 हो जाऊँगा, क्योंकि बहुत सारे बंदे यहाँ पे आएंगे हेलीकॉप्टर लेने के लिए। और जो चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ बहुत ही कमाल का है, ठीक है। उसके लिए मुझे हेलीकॉप्टर चाहिए। और हाँ, मैं एक वीडियो बनाया था कि अगर आप यह देखना चाहते हैं कि भाई हेलीकॉप्टर आपको कहाँ कहाँ पे मिलेगा, तो मैं उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया हूँ, आप जाके देख सकते हैं। तो फाइनली मैं यहाँ से उड़ जाता हूँ, <laughs> नहीं तो बंदे चेप देंगे, चेप देंगे क्या बोलते हैं यार। तो मैं लेके चलता हूँ आपको पहाड़ी पे, ठीक है, ऊपर पहाड़ी पे लेके चलता हूँ। तो मैं इसके ऊपर अलग से वीडियो बनाया हूँ, अगर आप, ओ भाई यहाँ पर भी एक हेलीपैड है यार, मतलब आपको यहाँ पे दो हेलीकॉप्टर मिल जाएगा, ठीक है। तो फाइनली यहाँ का हेलीकॉप्टर गायब है, मतलब कोई बंदा यहाँ पे आया था लेके निकल चुका है, ठीक है। और हाँ यार, वीडियो को लाइक कर देना प्लीज़ यार, वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि आपका भाई यार आज के बाद अगर वीडियो बनाएगा तो फेस कैम बनाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम पहाड़ी पे चलते हैं और यहीं पे कुछ एक्सपेरिमेंट करेंगे। ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई। अब दोस्तों यहाँ पे हम सीट को चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो जैसे हम सीट को चेंज करेंगे हेलीकॉप्टर सीधे नीचे आ जाएगा, आप देख सकते हैं। फाइनली एक गन मिली यार, ये कौन सी गन है? तो आप देख सकते हैं जो गन का नाम है M79 grenade launcher, और जो इसमें एमओ लगेगी 40 mm ग्रेनेड। वाह क्या बात है। ओ भाई <laughs> ओ भाई मेरे से फायर हो गया गलती से यार। तो अब हम इस गन को टेस्ट करेंगे, ठीक है, जो नई वाली गन है। तो सबसे पहले हम जूम करते हैं। ओ भाई, तो आप देख सकते हैं अगर आप स्कोप करेंगे तो किस तरह से आएगा। <laughs> ओ भाई ये तो खत्म ही हो गया यार। तो हम इसको लूट कर लेते हैं, क्या क्या इसके पास है, फालतू चीज लेके दौड़ रहा था। अब दोस्तों अगर हम जरा टेस्ट करते हैं इस गन को, अगर मैं उस दरवाजे पे मारता हूँ इसको, ओ क्या फालतू गन है यार। आप देख सकते हैं जो इसका एम है ना बरोबर नहीं जा रहा, परफेक्ट नहीं जा रहा है। ये वापिस आ रहा है यार, क्यों? चलो ठीक है, अच्छा इसकी दूरी देखते हैं हम, ठीक है, कितना दूरी तक जाता है। हमने स्कोप किया और इसको जूम करके ऊपर करके, सॉरी जूम करके नहीं ऊपर करके फेंक दिया। ओ भाई ये तो फटा ही नहीं यार। तो यहाँ पे लगता है बोट आ चुके हैं, तो हम उन पे ट्राई करते हैं, ठीक है। बोट कहाँ पे है? यहाँ पे है, तो हम इस पे ट्राई करते हैं, ठीक है। अबे मर भी जा यार, क्या चूतिया गिरी है भाई। ए देखो भाई, अगर आप इस चीज़ को यूज करेंगे ना, ओ भाई नीचे मत जाना यार। ओ भाई फिलहाल मर चुका है। अगर आप इस चीज़ को यूज़ करके एनिमी को मारेंगे तो भाई आप बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम में फंस जाएंगे, ठीक है, मतलब एनिमी नहीं मरेगा। ओ भाई अगर दोस्तों आप ध्यान देंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ मैप में, अगर आप ध्यान देंगे तो मैप में आपको बॉक्स शो करेगा, ठीक है, बॉक्स। तो अगर आप उस बॉक्स पे जाएंगे तो आपको बहुत ही कमाल कमाल की लूट मिलेगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बॉक्स है। तो सबसे पहले हम फटाफट यार, ओ भाई किधर से जाना है यार। तो फाइनली मैं आपको बता दूं कि यह जो गन है जो मेरे हाथ में यह कुछ खास नहीं है। अगर आपका एम बरोबर है, ठीक ठाक है एम, तो आप मार सकते हैं बंदे को, नहीं तो सारा फ्लॉप जाएगा और बंदा आपको मतलब चेप के चला जाएगा, क्या बोलते हैं, चेप के चला जाएगा। तो हम, ओ भाई चलो ठीक है। ओ भाई आप देख सकते हैं कि जो मेरा मतलब हेलीकॉप्टर था कैसा था, फिर भी उड़ने लगा। तो हम यहाँ पे चलते हैं, जो बॉक्स है आप देख सकते हैं कि मैं मैप में मार्क कर दिया हूँ। अब मैं वहाँ पे चलता हूँ। अबे घूम जा यार। अगर आप ध्यान देंगे तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पे कुछ निकल रहा है, ऐसा लग रहा है कि जैसे मतलब अंतरिक्ष में कुछ सिग्नल भेजा जा रहा है भाई एलियन के लिए। तो हम यहीं पे डायरेक्टली सीट चेंज करते हैं। जैसे हम सीट चेंज करेंगे आप देख सकते हैं भाई हम फाइनली नीचे आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं एग्जिट हो जाता हूँ। अब दोस्तों अगर आप देख सकते हैं, ओ भाई क्या हुआ, अरे यार लगता है कोई लूट लिया क्या। 38 सेकेंड, ये क्या टाइमिंग क्या चल रहा है भाई, लगता है इतने सेकेंड में आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सो जाता हूँ। अब दोस्तों मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, हेलीकॉप्टर उड़ाते समय आपको ध्यान देना है। एक ट्रिक बताऊंगा जो अभी मुझे पता चला, जस्ट अभी, ठीक है। तो अभी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। यहाँ पे फाइनली एक बोट आ चुका है।
तो भाई वह खत्म हो चुका है। <laughs> 15 सेकेंड, 5 सेकेंड, 3 सेकेंड, मतलब लगता है इसका कुछ टाइमिंग होता है यार। अब ये अनलॉक होगा, ए अनलॉक हो जा भाई, 3 सेकेंड। ओ भाई, ओहो निकला, ओ my God. ओ भाई आप देख सकते हैं धरती के अंदर से निकला, ठीक है। अब अगर हम इस पे क्लिक करते हैं, ओ भाई आप देख सकते हैं काफी खतरनाक खतरनाक गन है। तो हम ए ले लेते हैं और MGL ले लेते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे एक मिल जाएगा ये दूरबीन की तरह एयर स्ट्राइक, क्या है, एयर स्ट्राइक करके है, तो हम इसको ले लेते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ से निकल जाते हैं क्योंकि यहाँ पे बंदे आ जाएंगे। आप देख सकते हैं फाइनली आ चुका है बंदा, तो मैं लेके उड़ जाता हूँ। ओ भाई आप देख सकते हैं काफ़ी खतरनाक उड़ रहा है यार। तो हम कहाँ पे चले इसको चेक करने के लिए, इसको चेक करने के लिए हम कहीं एक साइड में चलते हैं। अब दोस्तों जो मैं आपको बता रहा था हेलीकॉप्टर का ट्रिक, अगर दोस्तों मान लीजिए आप जा रहे हैं तेजी से, ठीक है, आप तेजी से जा रहे हैं, अगर आप इस सीट पे क्लिक करेंगे, ठीक है, आप देख सकते हैं जो सीट है अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका हेलीकॉप्टर जो है खड़ा हो जाएगा, ऑटोमेटिक खड़ा हो जाएगा। अगर आप दूसरी बार क्लिक करेंगे तो जो आपका हेलीकॉप्टर है रुक जाएगा। तो यह बहुत ही कमाल की चीज़ लगी मुझे, ठीक है। अब चलिए जो चीज़ें हमें मिली है हम यूज करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे दो गन मिल चुकी है, एक MGL grenade करके है, दूसरा है M3E1। अबे तुम लोग, ओ भाई पहले मैं हील कर लेता हूँ, नहीं तो ये बंदा मार देगा मुझे यार। ओ भाई ओ भाई, आप देख सकते हैं अगर आप इस ग्रेनेड को लेके बंदे को मारेंगे ना तो भाई आप तो गए। तो फाइनली मर चुका है कमीना कहीं का बॉट चुतिया। अब दोस्तों आप देख सकते हैं अगर आप इसमें कोई स्कोप लगाएंगे, मैं आपको दिखा देता हूं, तो आप देख सकते हैं आप इसमें कोई भी स्कोप नहीं लगा पाएंगे। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो गन है M3E1, इसमें जो बुलेट लगती है MO AMMO करके लगती है, और जो ऊपर गन है MGL करके, इसमें लगता है MO 40 mm grenade. तो आपको यह चीज़ ध्यान रखना है। और दोस्तों यह जो गन है ना M3E1 बहुत ही खतरनाक है। अब दोस्तों मान लीजिए अगर आपके पास यह गन है तो आप बंदे को टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे टारगेट करेंगे, जैसे आप स्कोप ओपन करेंगे ना तो आप देख सकते हैं काफी कमाल का, और आप देख सकते हैं जो इसका टारगेट है ऐसा करके ऐसा करके छोटा हो गया, ठीक है, ऐसा ऐसा करके छोटा हो गया। आप देख सकते हैं वहां पे रेड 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 बन गया है। तो जैसे मैं फायर करूंगा, चाहे हेलीकॉप्टर हो चाहे गाड़ी हो, कितना भी इधर उधर भागेगा जाके एम पे लगेगा। तो मैं आपको एक बार फायर करके दिखा देता हूं। तो आप देख सकते हैं बरोबर गया, एम पे लगा, ठीक है। अब मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं कि गाड़ी जल चुकी है और फिर बरोबर एम कर लिया, ठीक है। अबे तुम लोग चूतिया। अब दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं, अगर आप एनिमी के ऊपर एम करेंगे तो एम नहीं होगा, आप देख सकते हैं।
तो यह जो चीज है ना, पता नहीं मरा कि नहीं मरा। तो दोस्तों ये जो गन थी ना M3E1 करके, यह जो व्हीकल है जो हेलीकॉप्टर लेके उड़ेंगे उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए बनी है, ठीक है। मतलब बरोबर बरोबर एम करेगा, बरोबर बंदा लेके किधर भी दौड़ेगा बरोबर एम करेगा। तो मेरे ख्याल से आपके पास यह चीज होनी बहुत ही जरूरी है, ठीक है। अब दोस्तों जो हमको यह चीज मिला है, आप देख सकते हैं एयर स्ट्राइक करके है, यह बहुत ही कमाल की चीज है। दोस्तों अगर आपको यह मिलता है तो आप इसको लेके जरूर रखिए। मैं आपको बता देता हूं आप इसको कहां पे यूज करेंगे। अब दोस्तों मान लीजिए आप अपने स्क्वाड के अकेले बचे हैं और बंदा 4-5 या 6 लोग हैं, सामने आपको पता है कि सामने छुपे हैं, ठीक है। मान लीजिए घर के पास में है, घर में रहेंगे तो नहीं मरेंगे, अगर बाहर है मान लीजिए यहाँ पे है, ठीक है, मान लीजिए वहां पे है, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली इस एयर स्ट्राइक को ले लेना अपने हाथों में। तो जैसे आप लेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसको फायर करने के लिए लेफ्ट राइट में दो ऑप्शन आ चुका है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बता रहा है, ठीक है, आप इसको 200 मीटर तक यूज कर सकते हैं। जैसे आप इसको यूज करेंगे ऊपर से मतलब रेड जोन धड़ाधड़ धड़ाधड़ गिरेगा, बंदा खत्म। तो यह बहुत ही कमाल की चीज़ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे पता है कि भाई 150 मीटर पे बंदा है उधर, मतलब 2-3 बंदे हैं, पूरी स्क्वाड है, तो यहाँ से मैं उसको फायर कर दूंगा। आप देख सकते हैं फायर का ऑप्शन है। तो जैसे मैं फायर करूंगा आप देखना वहां पे एक धुआं निकलेगा, ठीक है। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं। तो आप देख सकते हैं कि वहां पे धुआं निकल रहा है, ठीक है। और अभी यहाँ पे रेड जोन गिरना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैप में दिखा रहा है, आप देख सकते हैं खतरनाक रेड जोन गिरेगा भाई, और उससे बंदा खत्म। मतलब यह बहुत ही कमाल की चीज है। अगर आपको मैप में ना वह चीज दिखे, यह जो बॉक्स है ना, अगर आपको यह दिखे, आप देख सकते हैं कि अनलॉक हो चुका है। अभी आपको मैप में 4 जगह दिखा रहा है, तो आपको जाके इसको लूट करके रख लेना है। यह बहुत ही कमाल की चीज है, ठीक है। और हाँ दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपको दरवाजा तोड़ना है तो आप इस चीज से कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं अगर मैं दरवाजे पे एम करता हूं, ओके, अब मैं फायर करता हूं, तो आप देख सकते हैं कि फाइनली दरवाजा टूट चुका है। अबे चूतिया किधर है, आप देख सकते हैं मतलब एम बरोबर नहीं लग रहा है, तो आपको थोड़ा सा आगे डालना है, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा आगे डालेंगे ना तो यह कूद के जाता है, ये जो ग्रेनेड है कूद के जाता है। आप देख सकते हैं काफी आगे चला जा रहा है भाई। अगर आपके पास यह चीज रहता है ना, अगर आप एनिमी मारेंगे तो आप पक्के मारे जाएंगे। आप देख सकते हैं मैं कब से ट्राई कर रहा हूं इसको मारने की। ओ भाई, ओ भाई, तो आप देख सकते हैं कि फाइनली अभी जाके जब उसके लोकेशन पे गया है तब जाके यह बंदा मरा है। और हाँ, जब आप इसको फायर करें तो थोड़ा आप दूरी बना के रखें, नहीं तो आप भी चले जाएंगे। <laughs> तो आप देख सकते हैं कि फाइनली यह मर चुका है, ठीक है। और हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल 6 एमओ लगता है, 6 एमओ लगता है, ठीक है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि सामने की साइड में आपको एक घर दिख रहा है। अब चलिए हम जूम करते हैं और वहां पे एम करते देखते दरवाजा टूटता है कि नहीं टूटता है, ठीक है। ओके, ओ भाई कसम से काफी जहर। आप देख सकते हैं दरवाजा, ओ नहीं नहीं टूटा यार, लगता है एम बरोबर नहीं था। अब मैं फिर से दोबारा एम लेता हूँ। रेड डॉट है यार, वहां पे पहुंच ही नहीं रहा है। हम यहाँ के दरवाजे को एम करते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि दरवाजा टूट चुका है, ठीक है। अगर इसके पीछे भी एनिमी रहेगा तो भाई वो तो पागल हो जाएगा, बोलेगा बंदा कैसे मार रहा है। तो जो हमारा हेलीकॉप्टर है उसको लेके हम उड़ते हैं यहाँ से। और हम आपको बता दूं, आपको थोड़ा थोड़ा अंधेरा दिख रहा होगा क्योंकि जो मेरी बैटरी थी डिस्चार्ज हो गई, तो मैं उसको चार्ज में लगाया, ठीक है। और हाँ दोस्तों, मैं आपको मैप पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कि जो बॉक्स थे सारे के सारे बॉक्स खत्म हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पे एक सेवनरी की साइड में बॉक्स है, उसको नहीं लूटा गया है, जिसकी वजह से वो अभी शो कर रहा है। आप देख सकते हैं मैप में शो कर रहा है। तो आपको यह चीज़ ध्यान देना है, आपको जल्दी से जाके लूट लेना है, नहीं तो भाई आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। अरे भाई किधर किधर जा रहा है यार तू। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, कि यह लोकेशन बताने लगा टू टू। ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ my God, अबे खुल जा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बंदे ने एम लिया और मेरा हेल्थ बहुत ही ज़्यादा डैमेज कर दिया। तो मुझे लगता है बंदा आस ही पास में कहीं है। ओ भाई <laughs> तो मतलब गन गन चल रहा है। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि इसमें शॉर्ट गन मिलती है बुलेट टाइप में, ठीक है। अगर मुझे मिलता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं, ओ भाई बंदे आ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि सामने की साइड में बंदा है, तो मैं थोड़ा जूम करके इसको लेने की कोशिश करता हूँ। खत्म। ओ भाई काफी जहर, साला मुझे मारने आया था।
ओ भाई ये भी गया, वो भी गया, ओ भाई। तो आप देख सकते हैं कि जो बंदा है सामने भाग रहा है, लगता है मैं मारा जाऊंगा, ठीक है। अगर मेरे पास ये लॉन्चर रहता ना तो फाइनली मैं मार देता यार। अगर मेरे पास ये लॉन्चर रहता ना तो अब तक तो मैं उसको ले लिया होता। तो दोस्तों आपने देखा ये जो गन है कितनी कमाल कमाल की है और आप इसको कैसे यूज करेंगे, मुझे लगता है आप समझ गए होंगे आपको कैसे यूज करना है। तो फाइनली मैं मर चुका हूँ, थोड़ा मैं एक्सपेक्टेड कर लेता हूँ। तो फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।